नमस्कार दोस्तों, हम बात करेंगे टिटहरी पक्षी के बारे में। क्या यह पक्षी आपको करोड़पति बना सकता है? क्या यह पक्षी कहीं से पारस पत्थर लेकर के आता है, जिसको सोने के वस्तु पर मात्र छुआने से सोना लोहा बन जाता है? क्या है इसकी सच्चाई, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, बहुत लोगों का दावा है कि टिटहरी पक्षी कहीं से पारस पत्थर लेकर के आता है और यदि पारस पत्थर को लोहे में टच कर दिया जाए तो लोहा सोना बन जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों क्या है इसकी सच्चाई, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। यदि आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है, पहले वीडियो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी ज़रूर दबाएं ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं, क्या यह पक्षी आपको करोड़पति बना सकता है? क्या यह पक्षी अपने अंडे को पारस पत्थर से तोड़ता है? क्या यह पक्षी कहीं से पारस पत्थर लेकर के आता है? तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यदि यह पक्षी कहीं से पारस पत्थर लेकर के आता तो आज क्या भारत में गरीबी होती? बिल्कुल नहीं होती। दोस्तों थोड़ा सा सोचिए और दिमाग पर जोर दीजिए, ठीक है। और दूसरी बात कि लोग कहते हैं कि यह पक्षी पारस पत्थर से अंडे तोड़ता है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। यह पक्षी अपने अंडे को चोंच के द्वारा तोड़ता है और इसके अंडे कई बार प्राकृतिक रूप से टूट जाते हैं। जब इसके अंडे में बच्चे पड़ जाते हैं तब दोस्तों तब इसमें एक प्राकृतिक घटना होती है जिसके कारण अंडे में दरार आती है और अंडा टूट जाता है और यह पक्षी कई बार चोंच से भी अंडे तोड़ता है। तो दोस्तों यह बात से साबित होता है कि टिटहरी पक्षी जो है पारस पत्थर से अंडे नहीं तोड़ता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि जब यह पक्षी पारस पत्थर से अंडे नहीं तोड़ता है तो पारस पत्थर लाएगा कहाँ से? दोस्तों यह केवल और केवल कोरी कल्पना है, लोगों को बहकाने की और लोगों का समय बर्बाद करने की साजिश है। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि अपना समय बर्बाद ना करें और इस पक्षी को परेशान ना करें, ठीक है दोस्तों, क्योंकि इस पक्षी का हमारे पर्यावरण का संतुलन बनाने में बहुत अच्छा योगदान है और इस पक्षी को हमारे पर्यावरण का संदेशवाहक माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, और दूसरी बात यह है कि यह पक्षी दिखने में बहुत सुंदर होता है और बहुत ही प्यारा होता है और यह अपना घोंसला मैदानी भागों में बनाना पसंद करता है, यानी कि यह पक्षी ज़मीन पर अपना घोंसला बनाता है मिट्टी और रेत और छोटे-छोटे कंकड़ों के द्वारा, और यह अंडे ज़मीन पर देता है। दोस्तों और आपसे एक बात कहूँगा कि आप किसी के बहकावे में ना आए, यह पक्षी आपको करोड़पति नहीं बना सकता। हाँ, आपकी मेहनत आपको करोड़पति बना सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी से अनुरोध है ऐसी अफवाहों में ना आए, यह पक्षी आपको करोड़पति नहीं बना सकता, ठीक है। आपकी मेहनत आपको करोड़पति बना सकती है। आप पढ़िए, नौकरी करिए, ज़रूर बनेंगे, मेहनत करिए। जय हिंद।